नमस्कार दोस्तों, Education चौबीस में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बीए सेकेंड ईयर के फोर्थ सेमेस्टर में आपका जो सब्जेक्ट है एजुकेशन यानी कि शिक्षा शास्त्र है, उसके अंदर कौन कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको आने वाले क्वेश्चन के बारे में बताऊंगा। सो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि आपको आने वाले क्वेश्चन के बारे में अच्छे से पता चल सके। और जो भी स्टूडेंट बीए सेकेंड ईयर के अंदर है, जिनका फोर्थ सेमेस्टर के एग्जाम होने वाला है या फिर फोर्थ सेमेस्टर के एग्जाम चल रहा है, वो लोग कमेंट करके जरूर बताएं कि नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर आपको किस सब्जेक्ट के ऊपर चाहिए, ताकि आपके कमेंट के अनुसार मैं आपको क्वेश्चन पेपर दे सकूं। तो दोस्तों आइए बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं और शिक्षा शास्त्र के अंदर जो भी क्वेश्चन आने वाले हैं उन आने वाले क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले हम लोग अति लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे अति लघु उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत बताइए। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत क्या होता है। यहाँ पे आपको उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, अभिप्रेरण का शिक्षा में क्या महत्व है। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है जो अभिप्रेरण होता है, यहाँ पे आपको बताना है कि अभिप्रेरणा का शिक्षा में क्या महत्व है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, अभिप्रेरणा से आपका क्या तात्पर्य है। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है जो अभिप्रेरणा होता है, यहाँ पे आपको अभिप्रेरणा से क्या तात्पर्य है इसके बारे में आपको बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, वस्तुगत विधियों के प्रकार बताइए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है जो वस्तुगत विधि होता है, यहाँ पे आपको वस्तुगत विधियों के प्रकारों के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रयोगात्मक विधि के चार तत्व लिखिए। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है जो प्रयोगात्मक विधि है, यहाँ पे आपको प्रयोगात्मक विधि के चार तत्व लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रतिभाशाली बालक किसे कहते हैं। छठा क्वेश्चन कह रहा है कि प्रतिभाशाली बालक किसे कहते हैं। यहाँ पे आपको प्रतिभाशाली बालक की परिभाषा लिखना है कि प्रतिभाशाली बालक किसे कहा जाता है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, वैयक्तिक भिन्नता के प्रकार बताइए। सातवां क्वेश्चन कह रहा है कि वैयक्तिक भिन्नता कितने प्रकार का होता है, यहाँ पे आपको वैयक्तिक भिन्नता के प्रकारों के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, पिछड़े बालक की परिभाषा दीजिए। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो पिछड़ा हुआ बालक होता है, यहाँ पे आपको पिछड़े हुए बालक की परिभाषा को देना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नौवां क्वेश्चन दिया हुआ है, स्मृति से आप क्या समझते हैं। नौवां क्वेश्चन कह रहा है जो स्मृति होता है, यहाँ पे आपको बताना है कि स्मृति से आप क्या समझते हैं। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, संवेग का प्रेरणात्मक सिद्धांत क्या है। दसवां क्वेश्चन कह रहा है जो संवेग होता है, संवेग का प्रेरणात्मक सिद्धांत क्या है, यहाँ पे आपको संवेग का प्रेरणात्मक सिद्धांत के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, समायोजन से आप क्या समझते हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है कि समायोजन क्या होता है, यहाँ पे आपको समायोजन के बारे में बताना है, यानी कि समायोजन की परिभाषा लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, मानसिक स्वास्थ्य की विशेषताएं बताइए। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो मानसिक स्वास्थ्य होता है उसकी क्या विशेषता होती है, यहाँ पे आपको मानसिक स्वास्थ्य की विशेषता बताना है। तो टोटल आपके बारह क्वेश्चन हो गए जो आपसे अति लघु उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। अब आगे हम लोग लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे लघु उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, मनोविज्ञान के क्षेत्र का वर्णन कीजिए। पहला क्वेश्चन कह रहा है जो मनोविज्ञान है, मनोविज्ञान किन किन क्षेत्रों में कार्य करता है, यहाँ पे आपको मनोविज्ञान के क्षेत्रों का वर्णन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, शिक्षा मनोविज्ञान को स्पष्ट कीजिए। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है जो शिक्षा मनोविज्ञान है, यहाँ पे आपको शिक्षा मनोविज्ञान को स्पष्ट करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, अंतर्निरीक्षण विधि से आप क्या समझते हैं। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है जो अंतर्निरीक्षण विधि है, यहाँ पे आपको अंतर्निरीक्षण विधि के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रश्नावली पद्धति के प्रमुख लक्षणों की विवेचना कीजिए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है जो प्रश्नावली पद्धति है, प्रश्नावली पद्धति के कौन कौन से प्रमुख लक्षण है, यहाँ पे आपको प्रश्नावली पद्धति के प्रमुख लक्षणों की विवेचना करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, विकास का क्या अर्थ है। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है कि विकास का क्या अर्थ है, यहाँ पे आपको विकास का अर्थ बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, वृद्धि एवं विकास में अंतर स्पष्ट कीजिए। छठा क्वेश्चन कह रहा है कि वृद्धि क्या होता है, विकास क्या होता है, इन दोनों में क्या अंतर होता है, यहाँ पे आपको वृद्धि एवं विकास में अंतर स्पष्ट करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, विकास की अवस्थाओं का नाम लिखिए। सातवां क्वेश्चन कह रहा है जो विकास की अवस्था होता है, विकास की कितनी अवस्थाएं होती है, यहाँ पे आपको विकास की अवस्थाओं के नाम लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, मानसिक विकास का क्या अर्थ है, मानसिक विकास की प्रमुख विशेषताएं क्या है। आठवां क्वेश्चन कह रहा है कि मानसिक विकास का क्या अर्थ है, यहाँ पे आपको सबसे पहले मानसिक विकास का अर्थ बताना है, उसके बाद आगे आपको मानसिक विकास की प्रमुख विशेषताएं बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नौवां क्वेश्चन दिया हुआ है, सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाले कारकों का वर्णन कीजिए। नौवां क्वेश्चन कह रहा है जो सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक होते हैं, यहाँ पे आपको प्रभावित करने वाले कारकों का वर्णन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, भाषा के प्रमुख दोषों का वर्णन कीजिए, बालक के वाणी में सुधार हेतु कुछ सुझाव दीजिए। दसवां क्वेश्चन कह रहा है जो भाषा होता है, भाषा के प्रमुख दोष कौन कौन से होते हैं, यहाँ पे आपको सबसे पहले भाषा के प्रमुख दोषों का वर्णन करना है, उसके बाद आगे आपको बालक के वाणी में सुधार हेतु कुछ सुझाव देना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपके ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, अधिगम को प्रभावित करने वाले कारकों की व्याख्या करें। ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक होते हैं, यहाँ पे आपको अधिगम को प्रभावित करने वाले कारकों की व्याख्या करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, अधिगम के अंतर्दृष्टि सिद्धांत से आप क्या समझते हैं। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो अधिगम का अंतर्दृष्टि सिद्धांत होता है, यहाँ पे आपको अंतर्दृष्टि सिद्धांत के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तेरहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत क्या है। तेरहवां क्वेश्चन कह रहा है कि क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत क्या है, यहाँ पे आपको क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौदहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, अभिप्रेरणा के किसी एक सिद्धांत का वर्णन कीजिए। चौदहवां क्वेश्चन कह रहा है कि अभिप्रेरणा क्या होता है, यहाँ पे आपको अभिप्रेरणा के किसी एक सिद्धांत का वर्णन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पंद्रहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, स्मृति की प्रमुख विधियों का उल्लेख कीजिए। पंद्रहवां क्वेश्चन कह रहा है जो स्मृति होता है, स्मृति की कौन कौन सी प्रमुख विधि होती है, यहाँ पे आपको स्मृति की प्रमुख विधियों का उल्लेख करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सोलहवां क्वेश्चन दिया हुआ है और लघु उत्तरीय प्रश्न का लास्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, चिंतन की अवधारणा को स्पष्ट कीजिए। सोलहवां क्वेश्चन कह रहा है जो चिंतन की अवधारणा है, यहाँ पे आपको चिंतन की अवधारणा को स्पष्ट करना है। तो टोटल आपके सोलह क्वेश्चन हो गए जो आपसे लघु उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। और बाकी हम लोग दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे।
तो यहाँ पे दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययन की विभिन्न विधियों का वर्णन करिए तथा उनकी सीमाएं बताइए। पहला क्वेश्चन कह रहा है जो शिक्षा मनोविज्ञान है, यहाँ पे आपको सबसे पहले शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययन की विभिन्न विधियों के बारे में बताना है और आगे आपको उनकी सीमाएं बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, विकास की विभिन्न अवस्थाओं में होने वाले संवेगात्मक विकास का वर्णन कीजिए। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है जो विकास की विभिन्न अवस्थाएं होती है, यहाँ पे आपको विकास की विभिन्न अवस्थाओं में होने वाले संवेगात्मक विकास का वर्णन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, पावलोव से संबंध प्रतिक्रिया सिद्धांत की व्याख्या कीजिए तथा इसके शैक्षिक महत्व पर प्रकाश डालिए। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है जो पावलोव का सिद्धांत है, यहाँ पे आपको पावलोव से संबंध प्रतिक्रिया सिद्धांत की व्याख्या करना है और इसके शैक्षिक महत्व पर प्रकाश डालना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, अधिगम को परिभाषित कीजिए, थार्नडाइक के सीखने के नियमों के उदाहरण देते हुए व्याख्या कीजिए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है कि अधिगम क्या होता है, यहाँ पे आपको अधिगम की परिभाषा लिखना है, उसके बाद आगे आपको थार्नडाइक के सीखने के नियमों के उदाहरण देते हुए व्याख्या करना है। यानी कि जो थार्नडाइक है, यहाँ पे आपको थार्नडाइक के सीखने के नियम जो है उन नियमों को उदाहरण देते हुए व्याख्या करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, अभिप्रेरणा क्या है, अभिप्रेरणा के किसी एक सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है कि अभिप्रेरणा क्या है, यहाँ पे आपको सबसे पहले अभिप्रेरणा के बारे में बताना है, उसके बाद आगे आपको अभिप्रेरणा के किसी एक सिद्धांत का व्याख्या करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, स्मृति का क्या अर्थ है, स्मृति की प्रक्रिया स्पष्ट करते हुए स्मृति के प्रकारों का वर्णन कीजिए। छठा क्वेश्चन कह रहा है कि स्मृति का क्या अर्थ है, यहाँ पे आपको सबसे पहले स्मृति का अर्थ बताना है, उसके बाद आगे आपको स्मृति की प्रक्रिया स्पष्ट करते हुए स्मृति के प्रकारों का वर्णन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, वैयक्तिक विभिन्नताओं के शैक्षिक महत्व पर प्रकाश डालिए। सातवां क्वेश्चन कह रहा है जो वैयक्तिक विभिन्नता है, यहाँ पे आपको वैयक्तिक विभिन्नताओं के शैक्षिक महत्व पर प्रकाश डालना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रतिभाशाली बालकों की शिक्षा के लिए एक उपयुक्त कार्यक्रम तैयार कीजिए। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो भी प्रतिभाशाली बालक हैं, यहाँ पे आपको प्रतिभाशाली बालकों की शिक्षा के लिए एक उपयुक्त कार्यक्रम तैयार करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नवा क्वेश्चन दिया हुआ है, समायोजन का क्या अर्थ है, इसकी प्रक्रिया को स्पष्ट कीजिए। नवा क्वेश्चन कह रहा है कि समायोजन का क्या अर्थ है, यहाँ पे आपको सबसे पहले समायोजन का अर्थ बताना है, उसके बाद आगे आपको इसकी प्रक्रिया को स्पष्ट करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का लास्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, शिक्षण का सत्य प्रय क्या है, अच्छा शिक्षण अधिगम को प्रभावित करता है, व्याख्या कीजिए। दसवां क्वेश्चन कह रहा है कि शिक्षण का सत्य प्रत्यय क्या है, यहाँ पे आपको सबसे पहले शिक्षण का सत्य प्रत्यय बताना है, उसके बाद आगे आपको बताना है कि जो अच्छा शिक्षण होता है, अच्छा शिक्षण अधिगम होता है, उसको प्रभावित कैसे करता है, इसकी आपको व्याख्या करना है। तो टोटल आपके दस क्वेश्चन होंगे जो आपसे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। तो इस वीडियो के अंदर मैंने आपको अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न तीनों तरह के प्रश्नों के बारे में बता दिया। आप इन तीनों तरह के प्रश्नों को नोट कर लीजिए और किसी किताब से सीरीज से मिलाकर के याद कर लीजिए। तो दोस्तों आज इस वीडियो को मैं पे स्किप करता हूँ, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर किस सब्जेक्ट के ऊपर चाहिए, ताकि आपके कमेंट के अनुसार मैं आपको क्वेश्चन पेपर दे सकूँ। Thank you दोस्तों।